Hello everyone, so today I will tell you about salary of football players in India. तो मैं आपको जो लोअर डिवीज़न स्टेट लीग्स होती है वहाँ से प्रोफेशनल डिवीज़न जो indiansuperleague होती है वहाँ तक का पूरा salary स्ट्रक्चर बताता हूँ कि कितनी कमाई किस लीग्स में होती है, मेंस और वुमेन्स लीग दोनों में। तो कई लोग ऐसा सोचते हैं कि football प्लेयर्स की salary कितनी होती है इंडिया में लोअर डिवीज़न प्लेयर्स की, क्योंकि लोअर डिवीज़न प्लेयर्स की salary डिस्क्लोज नहीं होती है, वो सिर्फ टॉप ट्रांसफर जो होते हैं उनकी salary डिस्क्लोज हो पाती है। तो मैं आज आपको हर चीज़ बताऊंगा, तो वीडियो को आखिरी तक देखिए आप। तो सबसे पहले हम बात करते हैं एक लोअर डिवीज़न की, यानी कि कोई भी स्टेट की लीग, जैसे कि वो एमपी लीग हो सकती है, Bangalore league, Calcutta league, Mizo league, Manipur league, जो भी स्टेट लीग होती है वो सबसे लोअर डिवीजन कहलाती है। तो इस लीग में किस टाइप के प्लेयर्स खेलते हैं और किन प्लेयर्स को कैसी salary मिलती है उस बारे में जानते हैं थोड़ा। तो देखिए, जो लोअर लीग्स होती है इसमें salary बहुत ही कम होती है। अब जैसे कि मान के चलो आप कैलकाटा लीग खेल रहे हो या मिजो लीग खेल रहे हो, तो इन लीग्स में अच्छी salary है। जैसे गोवा लीग में अच्छी salary है, केरला लीग में है, बेंगलुरु लीग में है। तो इस टाइप की जो थोड़ी फेमस लीग्स है इनमें थोड़ी ठीक salary है। तो salary जैसे कैसी होगी, जैसे आप तो इसमें भी कुछ प्लेयर्स को बहुत ज़्यादा salary दी जाती है। जैसे कि मान के चलो कैलकाटा लीग में कुछ प्लेयर्स को पाँच हज़ार भी देते हैं, कुछ प्लेयर को दस हज़ार रुपये भी देते हैं मंथली, बता रहा हूँ मैं, और कुछ प्लेयर्स को पचास हज़ार तक भी मिलते हैं। तो ये डिपेंड करता है कि आप किस लेवल का खेल दिखाते हैं। तो इसी टाइप से हर जगह, मतलब कि लोअर लीग जो है, जो स्टेट लीग्स होती है उसमें इस टाइप की salary मिलती है। अब जैसे एमपी लीग हो गया, इस जगह पे तो आपको पता नहीं salary मिलेगी भी या नहीं। ऐसे कुछ लीग होती है जिसमें salary मिलने के कोई चांस भी नहीं होते, क्योंकि वो लीग में पैसा ही नहीं है, बस वो हो रही है। तो I hope कि आप समझ गए होंगे कि लोअर लीग में किस टाइप की salary आपको मिल पाएगी, ठीक है। और इसमें क्या होता है कि salary के साथ अकोमोडेशन वगैरह भी मिल जाता है कहीं कहीं पर, तो इसलिए salary जो है वो कम भी रहती है कुछ प्लेयर्स के लिए, तो वो ठीक रहती है उन लोगों के लिए। लेकिन कुछ प्लेयर जो वहीं के होते हैं लोकल्स, उनके लिए वो salary बहुत अच्छी हो जाती है क्योंकि उनको पैसे मिल जाते हैं और रहने का तो उनका घर होता ही है। उसके बाद हम थोड़ा ऊपर चले तो आती है सेकंड डिवीजन I-League, ठीक है। तो सेकंड डिवीजन I-League को सेमी प्रोफेशनल लीग बोलते हैं, ठीक है। इसमें isl के कुछ रिजर्व टीमें खेलती है और जो बाकी की टीम है वो खेलती है, उसको सेकंड डिवीजन लीग बोलते हैं। तो सेकंड डिवीजन I-League जो होती है इसमें भी अब ऐसा नहीं कि आपको बहुत ज़्यादा salary मिल जाएगी, इसमें भी सेम ऐसे ही है, बस इसमें क्या है कि थोड़ा सा प्रोफेशनलिज्म आ जाता है कि आपको रहने के लिए अच्छी जगह मिल जाएगी, अकोमोडेशन मतलब अच्छा मिल जाएगा, फूड अच्छा मिल जाएगा। और जो salary है इसमें भी ऐसा रहता है कि आप पे डिपेंड करता है आप किस लेवल के प्लेयर हो। जैसे कि इसमें भी सेम ऐसे ही है कि कुछ प्लेयर को आठ हज़ार भी मिलती है, कुछ प्लेयर को दस हज़ार भी मिलती है, कुछ को बारह, कुछ को पंद्रह, कुछ को पच्चीस। तो जो अच्छे क्लब्स है उसमें सबको पच्चीस पच्चीस तक मिलती है, बीस पच्चीस हज़ार, कुछ को तीस हज़ार, कुछ को पैंतीस हज़ार तक मिलती है, कुछ को चालीस, मतलब और ऊपर तक भी जा सकती, पचास हज़ार तक भी जा सकती मंथली। तो ये डिपेंड करता है कि आप किस टाइप के प्लेयर हो, तो ये आपकी मेहनत पे डिपेंड करता है कि आप किस टाइप का salary के हकदार बन पाते हो, ठीक है। तो इसमें ऐसा मत सोचिएगा कि मैं सेकंड डिवीजन खेलूंगा तो मेरे को दस हज़ार ही मिलने वाले हैं, नहीं, ऐसा नहीं है। आप अच्छा खेलिए आपको पचास हज़ार मिल जाएंगे, और हो सकता है कि आप अच्छा खेल के स्काउट होकर बड़े क्लब में और आगे जाएं तो आपकी salary और इंक्रीज हो जाएगी। तो I hope कि आप सेकंड डिवीजन की salary भी समझ गए होंगे। अब इसके बाद आता है I-League और isl। तो isl की salary थोड़ी अलग है और I-League की थोड़ी सी अलग है। तो I-League की salary इसलिए अलग है क्योंकि इसमें बहुत ही ज़्यादा टॉप प्रोफेशनल प्लेयर नहीं खेलते हैं, जो कि फॉरेन या इंडिया के। और जो ISL है इसमें इंडिया की पूरी टीम, इंडिया टीम जो होती है ISL में ही खेलती है, और जो टॉप प्रोफेशनल्स होते हैं, जो बड़े, जो यूरोपियन लीग के बड़े प्लेयर्स, वो भी ISL में ही आते हैं। बाकी दोनों लीग का लेवल एक ही है, दोनों में बस एक ही डिफरेंस है कि आप एएफसी कप में जाओगे I-League से डायरेक्ट, और एएफसी चैंपियंस लीग में आप ISL से जाओगे, तो बस इतना डिफरेंस है। और पैसों का कुछ डिफरेंस है, और बाकी ileague की मार्केटिंग और पैसे का फर्क आ जाता है दोनों लीग के बीच में बस। तो हम बात करेंगे पहले I-League की salary. I-League में एक salary क्या है कि आप अगर I-League में हो तो आप अगर बेंच पे भी बैठे हो तो एटलीस्ट आप दो लाख तक रुपए कमा ही लोगे एक साल में, ठीक है। मतलब मैं सिर्फ एक क्लब की salary बता रहा हूँ। अगर आपका कोई स्पॉन्सर आपको मिल जाए और ऐसा मान लो कि कोई कंपनी आपको ऐड के लिए अप्रोच करती है, तो वो पैसे मैं नहीं बता रहा हूँ, मैं केवल बता रहा हूँ एक क्लब से आपको क्या salary मिलेगी। तो I-League में आप लगभग दो लाख रुपए तक आप अगर बेंच पे भी बैठोगे, खेलोगे भी नहीं, तो भी आपको उतनी salary तो मिल ही जाएगी, ठीक है। और हाईएस्ट salary अभी I-League में तुरंत में हाईएस्ट एक करोड़ तक है, वो भी फॉरेन प्लेयर के लिए। इंडियन प्लेयर के लिए पचास पचपन साठ लाख तक की salary मिल जाती है I-League में भी, ठीक है। तो आप इसमें देख सकते हैं कि आप अगर football में करियर में आगे आ रहे हैं तो इसमें salary की कोई दिक्कत नहीं है। आप देखिए, आप जैसे कि आप कोई जॉब करोगे तो भी आपको इतनी पैसे मिल सकते हैं। अगर आप कोई टॉप क्लास जॉब करोगे कोई बहुत बड़ी कंपनी में तो आपको पचास लाख मिलेंगे, बाकी नॉर्मल जॉब करोगे तो आपको दो तीन चार पाँच लाख ही मिलेंगे, बहुत ज़्यादा पैसे नहीं मिलते जॉब में। तो आप football को एज अ करियर अगर देखें तो आप देख सकते हैं कि I-League में आपको इतने पैसे मिल सकते, मतलब आप अगर I-League में एंट्री भी कर लेते, किसी क्लब में साइन कर लेते, तो आपको दो लाख रुपए तो मिलना ही मिलना है। तो ये ठीक है। अगर और मान लो कि अगर आप बहुत ही इनिशियल स्टेज में I-League में चले गए सत्रह अठारह साल में, तो सत्रह अठारह साल में आप स्टार्टिंग में दो लाख रुपए से कमाई स्टार्ट करोगे तो अच्छी बात है, है कि नहीं। तो I hope कि आप समझ गए होंगे कि I-League में कैसी salary मिलेगी, ठीक है। फिर इसके बाद हम जाएंगे ISL में। तो ISL में भी सेम है कि अगर आप मतलब ISL में बेंच पर भी बैठे हो तो आपको दो से ढाई लाख या तीन लाख तक, या आप बेंच पर बैठे भी हो मतलब ढाई तीन लाख आप कमा ही लोगे, ठीक है। तो इंडियन प्लेयर्स के लिए अगर आप देखें ISL में, तो ISL में हाईएस्ट जैसे कि sunilchhetri, अमरिंदर सिंह, गुरप्रीत संधू, इन लोग को अच्छी salary मिल जाती है, एक डेढ़ करोड़ तक इनकी salary है। और फॉरेन के प्लेयरों की भी salary देखें तो कुछ प्लेयर्स को तीन साढ़े तीन करोड़ तक जाते हैं। और एक बार तो डेल पियरो आ गए थे तो उनको दस करोड़ रुपए दे दिए थे। तो मैं एक अलग वीडियो बनाऊंगा कि किसको कितने पैसे मिलते हैं, वो एक अलग वीडियो बनाऊंगा। तो ISL के आप किसी भी क्लब में रहो, आपको लगभग ढाई तीन लाख रुपए तक आप कमा लोगे। और अगर आप बहुत अच्छे प्लेयर हो तो बहुत ज़्यादा भी कमा सकते हो, मतलब दस लाख बीस लाख। मेरे कुछ फ्रेंड्स हैं वो दस लाख बारह लाख तक कमाते हैं। तो इस तरह से आप ISL की salary है, तो आप इसमें भी देख सकते हो कि salary की कोई दिक्कत नहीं है, बस आपको उस जगह तक पहुंचना है, बस आपको थोड़ा सा मन बनाना है, ड्रीम रखना है कि मेरे को यहाँ पहुंचना है। और बहुत अच्छा खेलोगे तो फिर क्या बात है, बहुत अच्छा खेलोगे चालीस लाख पचास लाख सत्तर लाख एक करोड़ तक भी जा सकते हो आप। ये हो गई जो मेंस डिवीज़न है इनकी बात। अब वुमेंस की बात करते हैं हम, तो वुमेंस की salary का बहुत लोचा है इंडिया में, क्योंकि इनको salary बहुत ही कम दी जाती है। पहली बात तो आपको बता दूं कि बहुत ही मतलब जो रेशियो है ना कि salary का, कि बॉयज़ को इतनी girls को इतनी, तो वो बहुत ही बहुत ही कम मिलते हैं उनको। जो इंडियन नेशनल वुमेन्स टीम में जो प्लेयर खेलती है उन प्लेयरों की salary थोड़ी ठीक है इंडिया में, और बाकी जो सिर्फ iwl खेलती है इंडियन Women's League, उनकी salary मतलब कुछ प्लेयर्स ऐसे हैं जिनको एक लाख रुपए भी नहीं मिलते। अब आप सोच सकते हो, तो एक लाख रुपए भी नहीं मिल रहे, तो आप सोचिए कि वो जो iwl के प्लेयर्स है वो कैसे मतलब कैसे अपना घर चला सकते हैं ना सिर्फ iwl की salary पे। जैसे कुछ प्लेयर्स है जो इंडियन नेशनल टीम में भी है जो वुमेन्स, तो उनको मतलब 10 लाख 8 लाख इतना मिल जाता है। 10 लाख 8 लाख ठीक है, मतलब आराम से आप एक बहुत अच्छी लाइफ तो जी सकते हो ना 8-10 लाख में इंडिया में। लेकिन आप ये देखो कि ये केवल जो टॉप girls है उनको salary मिल रही है 8-10 लाख रुपए, बाकी जो है उनको किसी को 2 लाख, किसी को 1 लाख, किसी को 1 लाख भी नहीं पहुंचे। मतलब हाईली रेशियो ऐसा है कि 1 लाख तक भी नहीं पहुंचते। तो मतलब सोचो कि उनको बेचारे को मतलब क्या पैसे मिलते होंगे, 8,000 5,000, मतलब 8,000 5,000 ऐसी salary मिलती होगी iwl खेलने की। तो आप सोच सकते हो कि girls के football में भी कितना इंप्रूवमेंट चाहिए। और आप रैंक देखें तो 55 नंबर पे खेलते हैं अपन वर्ल्ड में, तो कितना डिफरेंस है। तो ये थोड़ा सा मतलब यार थोड़ा सा पैसा तो ज़्यादा मिलना चाहिए। हालांकि ये बात अलग है कि इंडिया में आप क्रिकेट कोई भी गेम देख लो तो महिलाओं को कम ही salary मिलती है, लेकिन फिर भी इतनी भी कम नहीं कि कम से कम घर तो चले भाई। 1 लाख रुपए में घर थोड़ी ना चलता है, कम से कम यार 10 लाख 5 लाख 8 लाख रुपए तो दो। तो यही था salary का। तो देखो ये जो salary थी ये केवल क्लब की salary मैं आपको बता रहा हूँ कि आप I W L, I S L, I-League और कोई स्टेट लीग, इनमें अगर आप खेलोगे तो आपको इस टाइप के पैसे मिलेंगे, ठीक है। इसमें मैंने आपका वो नहीं जोड़ा है कि आपको कोई अगर कंपनी स्पॉन्सर करे, आपको एडवर्टाइज के लिए अप्रोच करे तो वो पैसा आपको कैसे मिलेगा, वो इसमें से अलग जाएगा, ठीक है। इसमें उसका कोई लेना देना नहीं है। तो इस टाइप से आपको salary मिलेगी आप अगर इंडिया के किसी प्रोफेशनल क्लब में खेलोगे या खेलने का सोच रहे हो कि आगे करियर बनाना है, तो ये आपको salary से रिलेटेड कोई टेंशन हो तो आप बिंदास कमेंट कर सकते हैं नीचे, और भी कुछ रहेगा तो मैं उस बारे में आपको बता सकता हूँ, ठीक है। तो for more videos you can subscribe to my channel and thank you for watching the video. जय हिंद।